गूड मार्निंग आल अफ्यू तो बच्चो हम पाट पड़ रहे थे जामून का पेड़ ठीक है जिसके लेखा कहें कृष्णा चंदर जी कृष्णा चंदर जी यह बात कहते हैं कि वहाँ आदमी जामून के पेड़ के नीचे दबा हुआ है और उसकी फाइल जो है एक दबतर से दूसरे दबतर दूसरे दबतर से तीसरे दबतर घुम रहा है कई कलर का जो है उसको जब पता चलता है कि वह दबा हुआ विक्ति जो है एक शायर है तो बहुत सारे कलर का जो है उन्हें को गजलों को दुरुस्त करने पर मजबूर करने लगे सुनाने के लिए कहने लगे जब यह पता चला कि दबा हुआ आदमी एक सायर है तो सिकेट ट्रेट की सब कमिटी ने फैसला किया चोंकि दबा हुआ आदमी एक सायर है इसलिए इस फाइल का सम्मन ना एगरी कल्चर डिपार्ट से है नहीं हाडी कल्चर डिपार्ट से है बलकि सिर्फ यह जो है कल्चर डिपार्टमेंट से है कल्चर डिपार्टमेंट से अनुरूत किया गया कि जल्द से जल्द मामले का फैसला करके अभागे सायर को इस फलदर पेड से छुटका रादी लाया जाए फाइल जो है कल्चर डिपार्टमेंट के अनेक विभागों से गुजरती हुई साहित्य अकादमी के सेकेटरी के पास पहुँच बेचार सेकेटरी उसी समय अपनी गाड़ी में सवार होकर सेकेट्रेड पहुँचा और दबे हुए आदमी से इंटर्वे देने लगा कहने लगा तुम सायर हो उसने उसके पूछते ही कहा जी हाँ दबे हुए आदमी ने जवाब दिया हाँ मैं सायर हूँ पुना पूछता है क्या उपनाम रगते हो उन्हें ने जवाब दिया ओस ओस सेकेर्टी जोस से चीखा क्या तुम वही ओस हो जिसका कवीता संगरह ओस के फुल अभी हाल में प्रकासित हुआ है दबे हुए सायर ने इकराब से सीरह लाया सीरह लाते हुए उसके हाँ में हामी भरी क्या तुम हमारी अकदमी के मेंबर हो सेकेर्टी जोस से चीखा इतना बड़ा सायर ओस के फुल का लेखक और हमारी अकदमी का मेंबर नहीं है सदत से नहीं है उफ ये कैसी भूल हो गई हमसे कितना बड़ा सायर और कैसी अनेरी गुमनामी में दबा पड़ा है गुमनामी नहीं एक दरक्त के नीचे पड़ा हुआ है कि विप्या मुझे इस पेड़ के नीचे से निका लिए अभी बंदोबस करता हूँ सेकेटरी फोरण बोला और फोरण उसने अपने विभाग के रिपोर्ट की दूसरे दिन सेकेटरी भागा भागा सेयर के पास आया और बोला मुबार्वा को मिठाई खिलाओ हमारी सरकारी साहित तक अदमे ने तुम्हें अपनी केंदरी साखा का मेंबर चुन लिया है यहलो चुनाओ पत्रा मगर मुझे इस पेड़ के नीचे से तो निकालो वा दबा हुआ आदमी कहता है लेकिन उसका कोई नहीं सुन रहा है दबे हुई आदमी जो है दर्दे से करा रहा है उसकी सांस जो है बड़ी मुश्किल से चल रहा है ऐसा मحसूस हो रहा है ऐसा प्रत यह हम नहीं कर सकते सेकेटिवी ने कहा और जो हम कर सकते थे वह हमने कर दिया बलकि हम यहां तक तो कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ तो तुम्हारी बीवी बच्चे को वजीफा दे सकेंगे अगर तुम दर्खाश दो तो हम वह भी कर सकते हैं वहाँ अभागा विक्ती जो है जो पेड़ के नीचे दबा हुआ है वो कहने लगता है मैं भी जीवी तो हूँ सायर रुक रुक कर बोला मुझे जिन्दा रखो मुसीबत यहा है कि सरकारी साहित अकदमी का सेकेटरी हाथ मलती हुए बोला हमारा विभाग सिर्फ कल्चर से सम्मनित है उसके लिए हमने फारिष्ट डिपार्ट को लिख दिया और अरजिंट लिखा है साम कु माली ने आकर दबे हुए आदमी को बताया कल फारिष्ट डिपार्ट के आदमी आकर इस पेड़ को काड़ देंगे और तुम्हारी जान बच जाएगी ऐसा सूचना मिला माली बहुत खुश था दवे हुए आदमी का स्वास्त स्वास्त जवाब दे रहा था मगर किसी को इसकी कोई परवाँ नहीं थी कि किस तरह अपने जीवन के लिए लड़े जा रहा था वह दबा हुआ आदमी जो है सवेरती तक किसी ना किसी तरह से उसे जीवित रहना है ऐसे लोग आपस में चबचा करता रहे दूसरे दिन जब फारिस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आरी कुलहाडी लेकर पहुँचे तो उनको पेड काटने से रोग दिया गया मालुम हुआ कि विदेश विभाग से हुकमाया था किस पेड को ना काटा जाए कारण यहां बताया गया कि इस पेड को दस साल पहले पिटोनिया राज्य के प्रधान मंत्री ने सिक्रेट केलान में लगाया था अब अगर अगर यहां पेड काटा गया तो इस बात का काफी अंदेशा था कि पिटोनिया सरकार से हमारे संबन सदा के लिए बिगड़ जाएंगे मगर एक आदमी की जान का सवाल है यह कलर का चिलाया दूसरी और दो राज्यों के संबनों का सवाल है दूसरे कलर करने पहले कलर को समझाया और यह भी तो समझो कि पिटोनिया सरकार हमारे राज्या को कितना सहयता देती है क्या उनकी मित्रता की खाते वे एक आदमी के जीवन का भी बलेदान नहीं खर सकते हैं हम शायर को मर जाना चाहिए निसंदे है अंडर सेकेटरी सुपरिटेंडेन को बताया आज सवे प्रधान मंत्री दोरे पर वापस आ गया है आज चार बजे विदे स्विभाग इस पेड़ की फाइल उनके सामने पेश करेगा जो वे फैसला लेंगे वही सब को स्विकार होगा स्विकार करना पड़ेगा सभी भागो को साम के पाँच बजे स्वेम सुपरिटेंडेन सायर की फाइल लेकर उसके पास गया सुनते हो आते ही वह खुसी से फाइल को हिलाते हुए चिलाया प्रधान मंत्री ने इस पेड़ को काटने का हुक्म दे दिया है और इस घटना की सारी अंतराष्टी जिम्मेदारी अपने सर ले ली है कर यह पेड़ काट दिया जाएगा और तुम इस संकट से छुटकारा हासिल कर लोगे सुनते हो आज तुम्हारी फाइल मुकमल हो गई है मगर सायर का हाँ ठंडा था आखों की पुतलिया निरजीव थी और चीटियों की एक लंबी पंक्ती जो है उसके मुँ में जा रही थी उसके जीवन की फाइल जो है मुकमल हो चुकी थी उसके जीवन की फाइल जो है बंद हो चुकी थी तो आज सवकारी डिपार्टमेंट के लापरवाही के कारण एक विक्ती का जान जो है बिकार में चला जाता है लोग जो है केवल फाइल को इस विभाग से उस विभाग से उस विभाग इस अपार्टमेंट से उस अपार्टमेंट केवल गुमाते रहे जिसके चक्कर में और जब आदेश मिला कि उस पेड़ को काड़ दिया जाए तब तक वहाविक्ती जो है परलोग सिधार चुका था उसके जीवन की फाइल जो है बंद हो चुकी थी तो बच्चो ये पाट आपके समापत होगे धन्यवाद